हेलो दोस्तों, मेरा नाम नेहा है और आज मैं आपको कक्षा बारह विषय गणित अध्याय वन संबंध एवं फलन के बारे में बताऊँगी। आज की वीडियो पार्ट सिक्सटीन पार्ट सिक्सटीन में हम जानेंगे कुछ विविध उदाहरण, जैसे उदाहरण 41, 42, 43 और 44। तो आज का वीडियो हम अपना प्रारंभ करते हैं। तो देखो, इन विविध उदाहरणों को करने के लिए हमें क्या करना होता है, इस पूरे अध्याय को एक बार पढ़ना होगा और इसमें जो जो भी हमने पढ़ा सारे सूत्रों को और जो जो जिस जिस चीज के बारे में हमने पढ़ा वो सारे चीजें हमारी क्या होंगी, इसमें उपयोग होंगी। तो हम उन्हीं से संबंधित कुछ विविध उदाहरण देखते हैं। जैसे आपके पास उदाहरण है 41, इसमें क्या है, यदि R1 तथा R2 समुच्चय A में क्या है, तुल्यता संबंध है, ठीक है, ये एक तुल्यता संबंध है, तो आपको सिद्ध करना है कि R1 इंटरसेक्शन R2 भी एक तुल्यता संबंध है, ये आपको दिखाना है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जब भी आपको तुल्यता संबंध दिखाना होता है तो आप क्या दिखाते हो कि उसमें तीन चीजें दिखाते हो, समतुल्य, सममित और संक्रामक। तो वही हम करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले हम समतुल्य दिखाते हैं कि समतुल्य मतलब रिफ्लेक्सिव संबंध कैसे दिखाएँगे कि इसमें क्या है, जब भी हम समतुल्य की बात करते हैं मतलब स्वयं के तुल्य, है ना, स्वयं के तुल्य मतलब खुद से जब उसकी तुलना करते हैं तो आपने एक अवयव लिया ए, ठीक है, उस अवयव की उसी अवयव के साथ हम देख रहे हैं, ये पूरा आपने ए ए कहाँ से लिया, आर वन से लिया। इसी प्रकार आपने एक अवयव लिया जो आर टू संबंध से, मतलब आर टू समुच्चय से लिया। अब ये ए क्या है, ये जो ए है वो ए से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि अगर वो आर वन में भी है और आर टू में भी है तो इसका मतलब ए ए जो है, ये जो आपका युग्म है ए ए, ये क्या में होगा, ये R one intersection R two से भी संबंधित होगा, ठीक है। तो इसका क्या सिद्ध हो जा रहा है कि ये एक समतुल्य है, R one intersection R two जो है वो समतुल्य है। इसके बाद आते हैं सममित पर। सममित मतलब सिमेट्रिक संबंध क्या होता है, इसमें आपने देखा कि पुनः ए बी क्या है, R one intersection R two में है, ठीक है, मतलब कि ये इसमें बिलोंग कर रहा है, मतलब इससे संबंधित है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि ए बी आर वन में भी होगा और ए बी आर टू में भी होगा, ठीक है। तो अगर ऐसा है कि ए बी आर वन में भी है और ए बी आर टू में भी है, तो इससे क्या, इससे क्या पता चल रहा है कि इसका अगर मैं उल्टा ले लूं कि ए बी है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, बी ए। मतलब अगर ए बी आर वन में है तो बी ए भी आर वन में होगा और ए बी अगर आर टू में है तो बी ए भी कैसा होगा, आर टू में होगा, ठीक है। तो इससे क्या प्राप्त हुआ कि अगर ए बी था आर वन आर टू में तो A B R one R two के इंटरसेक्शन में भी है। इसी प्रकार जब बी ए आर वन में है और बी ए आर टू में भी है तो इसका जो बी ए है वो इसके इंटरसेक्शन मतलब R one intersection R two में भी होगा, ठीक है। तो इससे क्या हो जा रहा है, क्योंकि इसका उल्टा आपको उसी समुच्चय में प्राप्त हो जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि एक सममित फलन है। इसी प्रकार हम संक्रामक देख लेते हैं। संक्रामक में क्या है कि ए बी आपका R one intersection R two में है तो बी सी भी आपने एक युग्म ले लिया जो R one intersection R two में है तो इसका मतलब क्या है, जब ए बी भी है और बी सी भी है तो इसका मतलब ए सी युग्म भी होगा, ठीक है। तो ए सी युग्म आपका आर वन में आ रहा है, ठीक है, तो ए सी युग्म क्या है आपका आर टू में भी होगा। तो इससे क्या पता चल रहा है कि ए सी जो है उसके इंटरसेक्शन मतलब R one intersection R two में भी होगा, ठीक है। तो क्योंकि ये आपका जो ए सी जो है R one intersection R two में प्राप्त हो जा रहा है, तो इससे क्या सिद्ध हो रहा है कि R one intersection R two संक्रामक है, क्योंकि तीनों जो आपकी कंडीशंस थी, तो तीनों चीजें जो आपको सिद्ध करना था कि ये समतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है, क्योंकि तीनों संबंध दिखा रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये एक तुल्यता संबंध होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें क्या है कि मान लीजिए, ठीक है, आपको एक समुच्चय दे रखा है ए में धन पूर्णांकों के क्रमिक युग्मों ऑर्डर्ड पेयर्स का एक संबंध दे रखा है R X Y R U V, ठीक है, यदि और केवल यदि एक्स वी बराबर वाई यू द्वारा परिभाषित है, तो आपको क्या करना है, सिद्ध करना है कि आर एक तुल्यता संबंध है, ठीक है, आपको ये सिद्ध करना है। तो आप ये कैसे करोगे, आपने क्या करा, तुल्यता संबंध के लिए आप तीनों चीजें दिखाते हो, समतुल्य, संक्रामक और सममित, ठीक है। तो आपने क्या करा, समतुल्य संबंध दिखाया सबसे पहले कि एक्स बी का संबंध किसके साथ है, एक्स वाई के साथ ही है। एक्स वाई का एक्स वाई के साथ जब आप ले रहे हो, उसका मतलब एक्स वाई कैसा है, ए से संबंधित है, मतलब ये ए से प्राप्त हुआ है, लिया गया है, ठीक है। जब हम एक्स वाई का एक्स वाई से संबंध दिखा रहे हैं तो देखो यहाँ पर क्या है, एक्स वाई का यू बी से जब संबंध है तो वो एक्स बी बराबर वाई यू है, तो यहाँ पे एक्स वाई का एक्स वाई से लिया तो एक्स वाई बराबर वाई एक्स में लिया, तो क्योंकि क्या हो रहा है, ये समतुल्य संबंध दिखा रहा है, उसका उसी के साथ मिल गया, तो ये एक समतुल्य संबंध हुआ। सममित के लिए अगर हम देखें कि एक्स वाई का यू वी के साथ जब हम संबंध ले रहे हैं तो हमें क्या मिला, एक्स बी बराबर वाई यू, ठीक है। इसी का अगर मैं उल्टा देख लूं कि यू वी का एक्स वाई के साथ जब संबंध दिख रहा है तो वो किसके बराबर आ रहा है, यू वाई बराबर वी एक्स के बराबर, ठीक है। तो इससे क्या पता चला कि आर कैसा है, एक सममित संबंध है, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं, संक्रामक देखते हैं। तो संक्रामक पे हमने क्या देखा, देखो एक्स we और यू वी आपने लिया कि वो आर में से संबंधित है, तो यू वी और एम एन भी आपने ले लिया जो आर से संबंधित है। इससे क्या पता चला है कि अगर ऐसा है तो एक्स वाई और एम एन भी आर से संबंधित होना चाहिए। तो देखते हैं कि क्या ऐसा है। तो ऐसे के लिए आपने क्या करा, सबसे पहले एक्स बी और यूवी का संबंध देखा तो इससे आपने क्या मिला, एक्स वी बराबर वाई यू होता है। यहाँ से आपने वी का मान प्राप्त किया, क्या मिला आपको, वाई यू बटे एक्स मिल गया। अब आपने देखा यू वी एम एन के साथ में देख रहे हो तो यू एन बराबर वी एम आ गया। अब यू एन बराबर, अब देखो यहाँ पर वी का मान, यहाँ से आप ये वी एन वी का मान यहाँ पर रख रहे हो तो आपको क्या मिला, वाई यू बटे एक्स और यहाँ पर आ गया एम। जब आपने वी का मान यहाँ पर रखा तो आपको क्या मिला, एक्स एन बराबर वाई एम आपके पास प्राप्त हो गया। ठीक है, तो इससे क्या सिद्ध हो गया कि एक्स वाई का संबंध क्या है, एम एन के साथ में। ठीक है, तो क्योंकि ये चीज हमें देखनी थी और यही हमें प्राप्त हो गई, तो ये क्या है, एक संक्रामक संबंध है। और क्योंकि ये सब समतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है, तो ये संबंध क्या बता रहा है कि आर एक ऐसा संबंध है जो एक तुल्यता संबंध को दर्शा रहा है। ठीक है, तो ये प्राप्त हो गया। अब आगे देखते हैं, आपके पास उदाहरण है 43। इसमें आपको क्या देखना बोला गया कि मान लीजिए कि आपके पास एक्स है जिसमें क्या कुछ अवयव दे रखे हैं one two three four five six seven eight और नाइन, ये कुछ तुल्यता मतलब ये कुछ आपके पास अवयव दे रखे हैं। तो मान लीजिए कि x में आर वन बराबर क्या है, एक्स वाई मतलब x माइनस वाई संख्या थ्री थ्री से भाज्य है। ठीक है, ये आपको इस प्रकार से क्या कर गया है, दिखाया गया है, मतलब इसको इस तरीके से प्रदर्शित किया गया है कि x माइनस वाई संख्या तीन से भाज्य है। ठीक है, द्वारा प्रदत्त एक संबंध R1 है तथा R2 कैसा है, एक्स वाई, जहां पर एक्स वाई किसका समुच्चय है, मतलब उप समुच्चय है, किसका सबसेट बन रहा है यहाँ पर वन फोर सेवन का, और एक्स वाई यहाँ पे टू फाइव एट का होगा, ये थ्री सिक्स नाइन का होगा। द्वारा प्रदत्त एक्स में एक अन्य संबंध आर टू है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सिद्ध करना है कि आर वन बराबर आर टू है। ठीक है, तो देखो आप कैसे कर सकते हो। यहाँ पर आपने ले लिया कि एक्स वाई जो है वो आर वन से संबंधित है। ठीक है, इसका मतलब क्या होगा, एक्स माइनस वाई जो है संख्या तीन से भाज्य है। ओके, तो अगर ये तीन से भाज्य है तो इसका मतलब क्या होगा कि ये जो एक्स वाई आपने लिया था ये इन तीनों में से किसी का भी क्या हो सकता है, उपसमुच्चय हो सकता है। मतलब कि वन फोर सेवन का समुच्चय होगा या फिर टू फाइव एट का उपसमुच्चय होगा या थ्री सिक्स नाइन थ्री का उपसमुच्चय होगा। ठीक है, तो आपने लिया कि एक्स वाई जो है आर टू से, क्योंकि अब ये इन सब का समुच्चय है, ये चीज तो आर टू में बताई गई थी, तो ये क्या हुआ, आर टू से संबंधित हुआ। तो इससे क्या सिद्ध हो गया कि आर वन जो है आर टू का सबसेट है, मतलब उपसमुच्चय है। ठीक है, यही चीज आपको यहाँ पे आपने सिद्ध करी। देखो इसको हम एक उदाहरण के द्वारा भी समझ लेते हैं कि आपने वन और फोर ले लिया, ठीक है, तो ये क्या है, आर वन में संबंधित है, ये आर वन से लिया गया है, है ना। तो इससे आपने टू फाइव उठाया तो ये भी आर वन से है। अब इसका हम क्या देख रहे हैं, वन माइनस फोर किसके बराबर हो रहा है, माइनस थ्री के। तो क्या है, ये तीन से भाज्य है।
और क्योंकि इसने ये दिखाया कि आर वन जैसे प्रदर्शित किया गया था, ये चीज उसने सिद्ध कर दी। तो अब हम देखते हैं कि क्या ये वन और फोर जो है ये इसका उपसमुच्चय है, तो है। टू फाइव जो है टू फाइव एट का है, तो ये आर टू से भी संबंधित हो गया, है ना। तो ये अगर आर टू से संबंधित हो रहा है तो इससे क्या पता चला है कि आर वन जो है आर टू का सब क्या मिल गया, उपसमुच्चय मिल गया, है ना। तो इसी प्रकार आपने देखा कि एक्स वाई जो है आर टू में है, मतलब इन तीनों में से किसी एक का क्या बन रहा है, उपसमुच्चय बन रहा है। तो एक्स वाई जो है संख्या तीन से भाज्य हो रही है, तो ये आर वन में है। तो इससे क्या मिला, आर टू आर वन का उपसमुच्चय। यहाँ पर आपने क्या दिखाया था, आर वन आर टू का उपसमुच्चय। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब ये एक दूसरे के उपसमुच्चय आ रहे हैं तो इसका मतलब ये क्या है, एक दूसरे के बराबर है, मतलब आर वन जो है आर टू के बराबर है। तो इस प्रकार आप इनको हल कर सकते हो। आगे आगे क्या दिया गया है, मान लीजिए कि आपके पास एक फलन है जो x से y में परिभाषित है, ठीक है, और x में r जो दिखाया गया है, मतलब जो संबंध है उसको कैसे परिभाषित किया गया है कि एफ ए बराबर एफ बी है, ठीक है। इसके द्वारा प्रदत्त एक संबंध r परिभाषित किया गया है। जांचिए कि क्या r एक तुल्यता संबंध है। तो देखो तुल्यता संबंध दिखाने के लिए आप क्या क्या करोगे, सबसे पहले आप समतुल्य दिखाओगे, फिर सममित और संक्रामक। तो सबसे पहले सममित देखते, सम, समतुल्य संबंध में देखा आपने, समतुल्य में आप क्या करते हो, खुद का खुद के साथ देखते हो। तो आपने एक अवयव ले लिया जो एक्स से संबंधित है ए, इसके लिए ए ए जो है वो आर से में से संबंधित है, मतलब ये आर में है। तो क्योंकि एफ ए जो है, क्योंकि आर आपने अवयव लिया है और आर एफ ए किसके बराबर है, एफ ए के बराबर है, तो इससे क्या सिद्ध हो जा रहा है कि आर एक समतुल्य संबंध है। इसके बाद आपने सममित के लिए देखा कि यदि ए बी जो है वो आर से संबंधित है तो ये किसके बराबर होगा, एफ ए जो है वो एफ बी के बराबर आ जाएगा। इसी प्रकार एफ बी जो है वो एफ ए के बराबर आ गया, तब क्या मिला आपको, बी ए जो है आर में क्या होगा, इससे संबंधित होगा। तो इससे क्योंकि ए बी आर में था और बी ए भी आर में है, तो ये चीज क्या दिखाती है कि एक सममित संबंध है, ठीक है। तो यहाँ से क्या सिद्ध हो गया कि आर जो संबंध था आपका वो कैसा है, सममित है। अब संक्रामक के बारे में देखते हैं। तो संक्रामक में आप हमेशा क्या करते हो, ए बी ए बी अगर आर से मतलब संबंध में है और बी सी भी संबंध में है तो ए सी को दिखाते हो, है ना। तो यहाँ पे आपने दिखाया कि ए बी आर से संबंधित है तथा बी सी आर से संबंधित है, तो ए बी अगर आर से संबंधित है तो एफ ए बराबर एफ बी हो गया, बी सी अगर आर से संबंधित है तो एफ बी बराबर एफ सी हो गया। तो इसी प्रकार आप ये भी बोल सकते हो कि एफ ए बी के बराबर था और बी सी के, है ना। तो इसका मतलब क्या होगा कि एफ ए एफ सी के बराबर होगा, मतलब कि ए सी जो है वो आर से संबंधित है, ठीक है। तो अतः आप क्या बोल, बोल सकते हो कि आर जो है वो संक्रामक संबंध संबंध है, मतलब वो संक्रामक की कंडीशन को दिखा रहा है, मतलब ये चीज आपने सिद्ध कर दी, तो ये क्या होगा, संक्रामक हो गया। और क्योंकि ये जो संबंध है वो समतुल्य भी है, सममित भी है और संक्रामक भी है, इसका मतलब ये क्या होगा, एक तुल्यता संबंध होगा। तो इस प्रकार आप इन प्रश्नों को हल कर सकते हो। ठीक है, अगले भाग में हम इन्हीं से संबंधित कुछ और विविध उदाहरण देखेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।